Welcome all the viewers to this channel Awareness of Legal Fraternities. आप सभी श्रोताओं का स्वागत है आज के व्याख्यान में। आज का व्याख्यान प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम के अंतर्गत है। कुछ दिनों के अंतराल के बाद मेरे पास आप लोग के द्वारा भेजा गया कुछ प्रश्न जमा हो गया है। आज उसी उन्हीं सब प्रश्नों का मैं क्रमवार उत्तर देना चाहूँगा। सबसे पहला प्रश्न है राजीव कुमार, इन्होंने गया से लिखा है लिखा है कि टाइटिल सूट में डिक्री का तरमीन होगा तब सीओ लगान निर्धारण का भेजेगा डीसीएलआर को। इनका प्रश्न जो है पूरा क्लियर नहीं है और तरमीन कोई शब्द नहीं है, तरमीम हो सकता है। तो टाइटिल सूट के डिग्री का तरमीम क्या होगा? अगर टाइटिल सूट में अगर डिग्री हो गई है तो उसके आधार पर फिर लगान निर्धारण करने का प्रश्न क्या है? इसलिए आप अपना प्रश्न स्पष्ट रूप में लिख करके दें। जहाँ तक आपने लिखा है उससे मैं यही समझता हूँ कि टाइटिल सूट का डिक्री है तो जो डिक्री है उसके आधार पर सीओ को म्यूटेशन भी करना होगा और लगान निर्धारण भी करना होगा, अगर पहले से लगान निर्धारण नहीं है तो। इसलिए लगान निर्धारण के लिए अगर वो नहीं करता है तो उस आदेश को आप ऊपर के न्यायालय में चुनौती दे सकते हैं। दूसरा प्रश्न है कुम्हार कुमार विभव, ये विशेष सर्वेक्षण अमीन सुपौल में है। इनका प्रश्न कुछ नहीं है, इन्होंने अनुरोध किया है कि लैंड इंक्रोचमेंट एक्ट पर एक अलग से लेक्चर दें। लैंड इंक्रोचमेंट एक्ट पर अलग से लेक्चर देने का कोई खास महत्व नहीं है, फिर भी अगर समय मिलेगा तो हम कोशिश करेंगे। अगर आपका कोई प्रश्न है लैंड इंक्रोचमेंट एक्ट से संबंधित तो आप डायरेक्ट पूछ सकते हैं। उसके बाद एक है at the rate of Rajveer India वाला, इन्होंने कोई प्रश्न पूछा, इन्होंने थैंक्स दिया है, तो आपको भी थैंक्स। रोहिदास मंडल, इन्होंने लिखा है कि बहुत ज्ञान मिलता है लेक्चर से, मार्गदर्शन के लिए धन्यवाद, तो आपके लिए भी धन्यवाद। उसके बाद का प्रश्न है एसपी शर्मा साहब का। एसपी शर्मा साहब ने लिखा है कि मसमात रुपया का केस है, पटना हाई कोर्ट का ओवर रूल हो चुका है। अब ये किस संदर्भ में आपने लिखा है और किस लिए पूछा है ये पता नहीं चलता है, और दूसरा वो कौन सा पॉइंट पर है। नाम से मसमात रुपया नाम से हमको याद नहीं पड़ता है, या तो केस का रेफरेंस दे दिया रहता किस जर्नल में ओवर रूल हुआ है, किस जजमेंट से हुआ है। अगर रेफरेंस आप दे देंगे तो हम देख करके बता सकते हैं, और कौन पॉइंट पर था वो जजमेंट और कैसे ओवर रूल हुआ है, ये सब कुछ विशेष दीजिए। अगर उसके बारे में आपको और कुछ जानना है तो हम फिर अगले लेक्चर में आपको जवाब देंगे। अभी हम मसोमात रुपया का पटना हाई कोर्ट ओवर रूल हो चुका है, जजमेंट ऑफ मसोमात रुपया of Patna high court has been overruled, इतना ही आप लिखें। तो अगर आप जानते हैं ओवर रूल हो गया तो ठीक है, उसको आप फॉलो मत कीजिए। और अगर उसके बारे में हमसे कुछ ओपिनियन लेना है तो आप डिटेल उसका दीजिए। उसके बाद इनका प्रश्न है कि सीपीसी में सेक्शन 94 में और ऑर्डर 39 में इंजंक्शन का प्रावधान है, लेकिन परमानेंट इंजंक्शन का प्रावधान नहीं है। तो इनका मत है कि प्लेंट में हम जो है इंजंक्शन का रिलीफ मांगेंगे कंसिक्वेंशियल रिलीफ के तहत, जो section seven four C court fees act के तहत होना चाहिए, और उस पर हमारा व्यू सॉलिसिट किया है, हमारा व्यू जानना चाहते हैं। देखिए शर्मा जी, सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद दूं कि आप बहुत टिपिकल टिपिकल क्वेश्चन फॉर्मुलेट करते हैं और इससे लगता है कि बहुत आप सजग प्रहरी हैं, और आपने अभी तक तो अपना प्रोफेशन नहीं बताया है, न अपने आप को आइडेंटिफाई किया है, हमने एक दो बार हिंट भी किया है, इसलिए हमको कभी-कभी जवाब देने में कुछ हिचक भी होता है। फिर भी आपका जो प्रश्न है, जहाँ तक हमको ज्ञान है आपको बताते हैं। सीपीसी डील करता है इंजंक्शन जो है वो पेंडेंटी लाइट, वो मुकदमा के दौरान जिसको टेम्पररी इंजंक्शन कहते हैं। ऑर्डर 39 में टेम्पररी इंजंक्शन होता है और कब किस सर्कमस्टांस में ऑर्डर 39 में होगा उसके लिए ऑर्डर और रूल बना हुआ है। और सेक्शन 94 जुरिडिक्शन वेस्ट करता है कोर्ट को to pass an order of injunction, लेकिन पावर ऑफ court to pass mandatory injunction और permanent injunction is given in specific relief act. तो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के तहत उसको प्लेंट में परमानेंट इंजंक्शन का रिलीफ मांगना जरूरी है, जबकि टेम्पररी इंजंक्शन का रिलीफ मांगना कोई जरूरी नहीं है। In any suit, either declaratory suit or partition suit, any party may file a separate petition for injunction, temporary injunction during the pendency of suit by filing a separate petition only in terms of section 94 read with order 39। तो उसके लिए ना उसको कोर्ट फीस देने का जरूरत है और ना मेन प्लेंट में रिलीफ मांगने का जरूरत है। तो even by filing subsequent petition और interlocutory petition, injunction, temporary injunction can be granted. लेकिन अगर हम ये सूट के दौरान होता है टेम्पररी इंजंक्शन, लेकिन परमानेंट इंजंक्शन का रिलीफ मिलता है at the time of passing decree, adjudication of rights of parties हो जाता है, तब फाइनल जो जजमेंट होता है, जजमेंट के समय में परमानेंट इंजंक्शन का रिलीफ ग्रांट किया जाता है। इसलिए आपका व्यू सही है, लेकिन हर इंजंक्शन कंसिक्वेंशियल रिलीफ नहीं होता है। There may be a separate situation. कभी कभी कंसिक्वेंशियल रिलीफ हो सकता है इंजंक्शन, तब डिक्लेरेटरी सूट में अगर इंजंक्शन है तो कंसिक्वेंशियल अगर है तो माना जाएगा, तो उस पर एड वैलोरम कोर्ट फीस लग जाएगा सेक्शन सेवन फोर सी से। प्लेंटिफ नहीं भी दिया है तो स्टैम्प रिपोर्टर उसको मांग लेगा, वो देना पड़ेगा। अगर दे दिया तो सो मच सो गुड। उसके बाद का प्रश्न है, रवि कुमार पटना से लिखते हैं, इनका पूछना है कि आर एस खतियान और पटना में आर एस खतियान बना कि नहीं बना। तो ये तो कहना बहुत मुश्किल है। पटना जिला में रिविजनल सर्वे हुआ है कुछ एरिया में, सभी एरिया में नहीं हुआ है, लेकिन जहाँ भी सर्वे हुआ है अगर वहाँ फाइनल हो गया तो रिविजनल सर्वे खतियान बना है। इसलिए आप किस एरिया का जानना चाहते हैं वहाँ का नोटिफिकेशन देख करके आप पता लगा सकते हैं, या सूचना के अधिकार के तहत आप पूछ सकते हैं, वहाँ के कलेक्टर से आ, पूछ सकते हैं या सर्वे ऑफिस से पूछ सकते हैं। उसके बाद अजय गुप्ता का प्रश्न है, इनका कहना है, पूछना है कि सीपीसी में कोई, अजय गुप्ता उर्फ सोनू, सीपीसी में कोई ऐसा प्रोविजन है जो बीटी एक्ट के 108 के ऑर्डर को कैंसिल करे। देखिए, सिविल कोर्ट को सेक्शन 9 सीपीसी में बहुत लंबा हाथ है और किसी भी तरह का डिक्लेरेटरी रिलीफ ग्रांट कर सकता है। और वैसा सूट जिसका कि जुरिडिक्शन सिविल कोर्ट को बार कर दिया गया है किसी स्पेशल एक्ट में, उसको छोड़ करके अगर बार किया हुआ है तो भी उसके अपवाद तहत सिविल कोर्ट को अधिकार होता है। अगर जिस एक्ट के द्वारा बार किया गया हो जुरिडिक्शन, उस एक्ट के प्रावधान को उस अधिकारी या पदाधिकारी ने नियमतः लागू नहीं किया और अक्षरशः काम नहीं किया या उसके बियॉन्ड काम किया, तो ऐसे ऑर्डर को बारिंग क्लॉज होने के बावजूद भी सिविल कोर्ट को देखने का अधिकार है। तो सिविल कोर्ट का जुरिडिक्शन जल्दी आउट नहीं होता है। जहाँ तक प्रश्न है बीटी एक्ट का, तो उसमें सिविल कोर्ट के जुरिडिक्शन को बार करने का प्रावधान बनाया गया था, जिसको पटना हाई कोर्ट ने ओवररूल कर दिया। उसके बाद से किसी भी तरह का ऑर्डर जो होता है बीटी एक्ट में, सभी सिविल कोर्ट में चैलेंज हो सकता है, एक्सेप्ट जो 106 बीटी एक्ट में होता है खतियान के संबंधित, जहां सर्वे चलते रहता है और रेवेन्यू ऑफिसर का जो कोर्ट बनता है और 106 के बाद ऑनवर्ड उसका appeal, first appeal, second appeal होता है, उसका अलग हायरार्की है। लेकिन उसका रेवेन्यू ऑफिसर का 106 बीटी एक्ट में उसमें भी डिक्री बनता है, तो उसका अपील भी तो सिविल कोर्ट में ही होता है, उसमें सब जज अपलेट अथॉरिटी होता है और high court second appellate authority होता है। इसलिए वो सब इंटरकनेक्टेड है। अगर कुछ गलत ऑर्डर हुआ है, अकॉर्डिंग टू लॉ नहीं हुआ, तो सिविल कोर्ट को अधिकार है देखने का। उसके बाद का के बाद का प्रश्न है शशांक शेखर। शशांक शेखर, इन्होंने प्रश्न नहीं किया है, लेकिन अपना उद्गार व्यक्त किया है कि ज्ञान के भंडार हैं, एनएलयू में एडमिशन नहीं मिला लेकिन आप यूट्यूब में मिल गए। वह बहुत अच्छा उद्गार है, इसके लिए आपको धन्यवाद। आप जितना लाभ उठा सकते हैं ज्ञान वर्धन कीजिए। अगर कोई प्रश्न हो तो प्रश्न पूछिए। At the rate of A J R Y, इस तरह से एक प्रश्न यूट्यूब पर आया है, बीटी एक्ट 103 109 डिटेल वीडियो बनाइए। बीटी एक्ट का आप लेक्चर सुनिए, आप डिटेल वीडियो बनाने की आवश्यकता नहीं है। आप प्ले लिस्ट में जाइए और उस पर डिटेल वीडियो बना हुआ है पूरे बीटी एक्ट का, उसमें 103 और 109 तक सारा प्रावधान के बारे में बताया गया है। और उसी में आपने एक भी प्रश्न किया है 106 के तहत खतियान में क्या सुधार किया जा सकता है। बीटी एक्ट के 106 में खतियान सुधार के लिए ही तो सूट फाइल होता है, तो जरूर किया जा सकता है। वो टाइटल सूट के तरह ही 106 बीटी एक्ट में वो रेवेन्यू कोर्ट में सूट डिसाइड होता है और सूट में ही वो दर्ज होता है।
और उसमें खतियान में सुधार हो जाता है। उसके बाद का प्रश्न है, at the rate of Syed Ahsan, register D क्या है और कहाँ मिलेगा? रजिस्टर डी के बारे में भी पहले भी बहुत लोग पूछे हैं, हम बता चुके हैं। रजिस्टर डी समझ लीजिए कि ज़मींदार लोग का एक रजिस्टर है, उसका खाता है या खतियान है। जैसे रैयत का ज़मीन का एक खतियान होता है जिसमें उसका विवरण दर्ज रहता है, उसी तरह से ज़मींदार के ज़मींदारी का विवरण जिस रजिस्टर में दर्ज रहता है उसको रजिस्टर डी बोलते हैं। और ये रजिस्टर डी जो है कलेक्टर के कार्यालय में रहता है या वहाँ जो कलेक्ट्री में रिकॉर्ड रूम है वहाँ रहता है, वहाँ से नकल मिलेगा। अगर नकल लेना है रजिस्टर डी का तो आपको मौजा का नाम, किस गांव का और कौन तौजी का और किस ज़मींदार का नाम पता वगैरह देना होगा, तब आपको मिलेगा। उसके बाद एक प्रश्न है, उन्होंने नाम नहीं लिखा है, यूट्यूब पर लिखा at the rate of Masti with song. इन्होंने कोई प्रश्न नहीं किया है, इन्होंने लिखा है can I meet you sir, ये मुझसे मिलना चाहते हैं, ज़रूर मिल सकते हैं। At the rate of Masti with song, अगर आप हमसे मिलना चाहते हैं तो हमारा पूरा एड्रेस और फ़ोन नंबर सब यूट्यूब पर अवेलेबल है, आप उसमें देख लीजिए और हमसे पहले से अपॉइंटमेंट लेके समय ले करके आप कभी भी मिल सकते हैं, जो आपको समय मिला निर्धारित किया जाएगा। उसके उसी तरह से एक कृष्णा जे कृष्णा, इन्होंने नाम और एड्रेस पूछा है और मिलना चाहते हैं उसी तरह का। और एक कुणाल है, उन्होंने कोई प्रश्न किया, उनका लगता है कोई वीडियो में उनको ऑडियो नहीं मिला होगा, बाद में सुधार हो गया है। कुणाल जी आप फिर से वेरीफाई कर लिए, जो वीडियो में आपको ऑडियो नहीं पसंद सुनाई पड़ा हो तो आप उसको दोबारा खोल के देखिए, सब करेक्ट कर दिया गया है। अभी किसी वीडियो का ऐसा नहीं है कि ऑडियो सुनाई नहीं पड़ेगा। तो ये मिलना चाहते हैं तो कृष्णा जी आपको भी यही है कि आप यूट्यूब पर नाम पता सब दिया हुआ है, फ़ोन नंबर दिया हुआ है, आप फ़ोन नंबर से बात करके टाइम ले करके और निर्धारित समय पर आके मिल सकते हैं। उसी तरह से एक प्रश्न है टुनटुन सिंह बरौली गोपालगंज से, इनका प्रश्न है कि इनके दादाजी तीन भाई थे और बड़े दादाजी मर गए तो उनकी पत्नी ने मंझले दादा के पोता को गिफ्ट कर दिया और उस गिफ्ट में कुछ प्लॉट छूट गया। अब छूटे हुए प्लॉट में ये चाहते हैं, ये छोटे दादा के पोता है कि इनका हिस्सा होगा कि नहीं होगा। तो जो प्लॉट छूट गया उसमें छोटे दादा का भी हिस्सा होगा और मंझले दादा के पोता का हिस्सा होगा, यानी कि जिनको गिफ्ट मिला है उनको आधा होगा और आधा आपको होगा, काहे कि उनके वारिस के रूप में आप ही लोग हैं।
उनके पास कोई नहीं था, बड़े दादा के अपना कोई बेटा बेटी पोता पोती कोई नहीं था, आप जैसा कि बताए हैं, तो इसीलिए उनकी पत्नी ने भाई के पोता को गिफ्ट कर दिया। तो बाकी जो दोनों भाई के पोता बचे हुए हैं उनको दोनों को इसमें आधा आधी हो, यानी कि आपको भी टुनटुन जी इसमें आधा हिस्सा होगा जो छुटा हुआ जमीन है। उसी तरह से एक प्रश्न है, ब्लॉगर हैं दिनेश बांका से, ये कहते हैं कि सी एस खतियान 1908 में परदादा के नाम से बना था, उसमें दरमियानी हकदार में उनका नाम लिखा हुआ है, अब बकास्त मालगुजार लिखा हुआ है, बकब्जे पूर्वज इनके पूर्वज का नाम है, दूसरा व्यक्ति जमाबंदी का कायम करा लिया है और बेच दिया है, दादा का जमाबंदी जीरो कर दिया है, जमीन किसका होगा? अगर आपका परदादा के नाम से दरमियानी हकदार थे और बकास्त मालगुजार था तो आपके पूर्वज के नाम में बकब्जे था, तो ये देखना होगा कि रिटर्न जमाबंदी में उसके बारे में किनका नाम आया, और रिटर्न में अगर आपके परिवार के किसी व्यक्ति का नाम है तो ठीक है, तो आपका चीज़ हो गया। अगर रिटर्न जमाबंदी में नहीं है तो वो बकास्त का लगान निर्धारण आपके परिवार के किसी व्यक्ति के द्वारा हुआ होगा, तभी न जमाबंदी कायम हुआ। तो लगान निर्धारण हुआ तो फॉर्म एम बना होगा, रेंट रोल बना होगा, वो सब कागज़ देख लीजिए। और अगर ज़मीन पर आपका कब्जा है तो आप ही का होगा, और अगर जो आदमी बेच दिया है तो उसको कोई राइट नहीं होगा। और आपका जमाबंदी अगर जीरो हो गया है तो जमाबंदी को सुधार करने के लिए आप आवेदन दे सकते हैं रेवेन्यू पदाधिकारी के यहाँ। उसी प्रकार से अगला प्रश्न है अंकित आनंद, इनका पहले तो इन्होंने लिखा मैं बहुत प्रभावित हूँ और लाभान्वित हूँ, अच्छी बात है, आप लाभ उठा रहे हैं तो अच्छी बात है। दूसरा इनका प्रश्न है मिसलेनियस एप्लीकेशन में एरर है, अब किस तरह का मिसलेनियस एप्लीकेशन है, ये वेग है, अधूरा है, लेकिन हम मान के चल रहे हैं मिसलेनियस एप्लीकेशन सिविल कोर्ट के बारे में आप बोल रहे होंगे, उसमें कोई एरर है तो उस एरर के हिसाब से कोई गलती हो गई है तो वो रिजेक्ट हो जाएगा, ऐसा पर रूलिंग खोजते हैं। देखिए ऐसा डायरेक्ट कोई रूलिंग नहीं, सटीक आप पूरा फैक्ट्स बताइएगा। कोई भी प्लीडिंग मिसलेनियस एप्लीकेशन है तो भी प्लीडिंग में ही आता है। मिसलेनियस एप्लीकेशन का सीपीसी में जो प्रोसीजर है वो सेक्शन 141 है सीपीसी। सूट का जो प्रोसीजर है वही मिसलेनियस का भी प्रोसीजर होता है, मिसलेनियस एप्लीकेशन का या मिसलेनियस केस का। तो अगर सूट में प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट का अमेंडमेंट हो सकता है, कोई गलती हो गई तो उसमें सुधार हो सकता है। तो उसी तरह से मिसलेनियस एप्लीकेशन है, मिसलेनियस केस में है, या कोई सूट में ही कोई मिसलेनियस एप्लीकेशन पड़ा है तो उसमें भी आप एरर को सुधार कर सकते हैं। अगर आपसे गलती हुई है तो, अगर आपके विपक्षी का दिया हुआ पिटीशन है और गलती है, उसमें फैक्ट गलती है, तो इसी ग्राउंड पर आप बहस करके उसको रिजेक्ट करा सकते हैं कि ये फैक्ट गलत है। वो गलती पर उसका रिजेक्शन हो सकता है। काहे कि वो फैक्ट क्या है, किस संदर्भ में वो पिटीशन है, ये सब जाने बगैर और डिटेल बताना संभव नहीं है। उसके बाद है अभिषेक सिंह। अभिषेक सिंह का प्रश्न है कि कोई रजिस्टर्ड डीड है, केवाला है, जिसमें कि चौहद्दी गलत लिखा हुआ है, खाता प्लॉट सही लिखा हुआ है। तो इनका प्रश्न है इसके हिसाब से केवाला गलत है। केवाला गलत नहीं होता है, केवाला सही है। अगर डिस्प्यूट होगा, कोई व्यक्ति ये कहेगा कि आपने ये प्लॉट नहीं खरीदा है, ये प्लॉट खरीदा है, चौहद्दी वाला प्लॉट खरीदा है, तब क्वेश्चन खड़ा होगा। कानून ये है कि अगर प्लॉट गलत है और चौहद्दी सही है तो चौहद्दी की ही मान्यता होती है। आपका केस उल्टा है, चौहद्दी ही गलत है, तो प्लॉट सही है और खाता सही है, तो ये बात कब विवाद जब होगा तो चौहद्दी गलत है तो चौहद्दी में चारों तरफ गलती है कि किसी एक तरफ गलती है, ये भी देखना होगा। अगर एक तरफ गलती है तो उससे अंदाज मिल जाता है। तो चौहद्दी सिर्फ ज़मीन को पहचानने के लिए होता है, अगर उससे पहचान हो जाता है तो वो आपका केवाला गलत नहीं होगा। अगर वो दूसरा प्लॉट का चौहद्दी ऑल टुगेदर चारों चौहद्दी जो होता है गलत लिखा हुआ है, तो वो प्लॉट नंबर मान लीजिए कि आपका सही प्लॉट नंबर है पंचानवे, लेकिन चौहद्दी आप दे दिया है एक सौ पंचानवे का, तो कन्फ्यूजन हो सकता है, डिस्प्यूट हो सकता है, लेकिन उस पर केवाला रद्द नहीं होगा। बाई एविडेंस आप इसको साबित कर सकते हैं गवाही दे करके, और आपका केवाला सही होगा। अगर कोई डिस्प्यूट होगा तो आप साबित कर सकते हैं। अलग अलग एग्जामिन एंड क्रॉस, अगला प्रश्न इन्होंने किया है, जो प्रश्न आपका भेग लगता है, पूरा हम नहीं समझ सके हैं। आपने लिखा अलग अलग एग्जामिन एंड क्रॉस नक्शा में एरिया अलग हो तो एरिया क्या माना जाएगा। ये अलग अलग एग्जामिन, एग्जामिन क्या है और क्रॉस नक्शा क्या है, ये आप हम समझ नहीं रहे हैं। और में एरिया अलग हो तो एरिया क्या माना जाएगा। जो नक्शा सर्वे पदाधिकारी द्वारा बनाया गया, फाइनली पब्लिश्ड हो गया, उस नक्शा में जो एरिया दिया हुआ वही सही माना जाएगा। उसके कंट्ररी अगर कोई नक्शा है तो वो सही नहीं माना जाएगा। अब एग्जामिन, अलग अलग एग्जामिन, कौन एग्जामिन किया और अलग किस उद्देश्य से एग्जामिन किया और क्रॉस नक्शा क्या है, ये आप क्या कहना चाहते हैं हम नहीं समझे। इसको अगर विस्तार से आप समझाइएगा तो बता सकते हैं।
दूसरा प्रश्न है at the rate of baby star eight thirty seven Gunjan Kumar Arwal. ये लिखते हैं रैतीकरण क्या है और रैतीकरण कैसे होता है और किस तरह के ज़मीन का रैतीकरण होता है और बकास लैंड का रैतीकरण हो सकता है कि नहीं हो सकता है। लगातार कई प्रश्न इनका है। तो देखिए, रैती तो समझ गए, जो रैयत के द्वारा धारित भूमि है उसको रैती भूमि बोलते हैं, तो इसलिए वो रैती ज़मीन कहते हैं। अगर कोई ज़मीन रैयत का नहीं है और बाद में कोई प्रक्रिया से उसको रैयत का बना दिया जाए या मान लिया जाए तो उसी को रैतीकरण कहते हैं, यानी कि रैती बनाना। जैसे आपका बकास ज़मीन है, अब बकास ज़मीन है तो रैती कब होगा? बकास ज़मीन को ज़मींदार ने आपके नाम से बंदोबस्त कर दिया तो रैती हो गया। आपने मालगुजारी दिया, सरकार ने मालगुजारी ले लिया तो रैती मान लिया गया वो आपका, तो यही रैतीकरण हुआ। अगर कोई विवाद हुआ, उस विवाद में रेवेन्यू पदाधिकारी ने ये फाइंडिंग दिया कि पहले ही बकास था, अब बकास के बाद इनके नाम में सेटलमेंट हुआ, सेटलमेंट से इनका कब्जा रहा है, इनके नाम में लगान निर्धारण हुआ, लगान निर्धारण के बाद ये रसीद कट रहा है, ये अब इनका रैती हो गया। तो इस तरह से रैतीकरण की प्रक्रिया अपनाई जाती है या कहा जाता है। हलधर कुमार, इनका प्रश्न है कि आरएस खतियान में अवैध दखल लिखा हुआ है दो तीन आदमी का, दो तीन आदमी का अवैध दखल लिखा हुआ है, जो कि खतियानी रैयत से संबंधित नहीं है और उस जमीन को खतियानी रैयत के पुत्र ने बेच दिया है। तो इनका प्रश्न है कि जो खरीदार है उनका जमीन होगा कि नहीं, और इलीगल कब्जा का कोई कागज नहीं है। देखिए, दो तीन मिक्स्ड प्रश्न है। जहाँ तक हम समझे आपका प्रश्न, अगर खतियान में ही अवैध दखल लिखा हुआ है तो ये देखना होगा वो खतियान कब बना और कितना दिन से अवैध दखल है। अगर 12 साल से ज़्यादा से अवैध दखल है तो उसी आदमी को राइट हो जाएगा, राइट टू एडवर्स पोजीशन के हिसाब से। तो जो व्यक्ति ने बेचा है उसका कोई राइट नहीं रहा, खत्म हो गया। जिस समय बेचा, बेचने के पहले अगर 12 साल से या उससे ज़्यादा से अवैध दखल में था और वो कंटिन्यूअस प्रमाणित करता है कि उस दिन तक या आज भी उसका कब्जा है, तो उसी का चीज़ माना जाएगा। लेकिन इसकी घोषणा सिर्फ सिविल कोर्ट में ही हो सकती है। अगर केस होगा तो वो जीत जाएगा। और अवैध दखल का कोई पेपर अलग से होने का जरूरत नहीं है, चूँकि वो खतियान में ही लिखा हुआ है। खतियान में जब लिखा हुआ अवैध दखल तो उसकी मान्यता है, उसी को माना जाएगा।
धीरज कुमार सारण, बकास्त खतियान में लिखा हुआ है, रजिस्ट्री एक साल पहले हो गया है और उसका म्यूटेशन नहीं हुआ है, अंचल अधिकारी ने रिजेक्ट कर दिया, तो क्या रेमेडी है? तो उसका रेमेडी है कि आप अपील फाइल कीजिए डीसीएलआर के यहाँ, लेकिन अगर बकास ज़मीन का रजिस्ट्री हुआ तो जिस आदमी ने रजिस्ट्री किया यानी कि बेचा, उस आदमी को बकास्त कैसे हासिल हुआ ये जानना चाहिए। और उस सेल डीड में ये बात लिखा हुआ है कि नहीं, और उसको बंदोबस्ती मिला तो उसने मालगुजारी दिया कि नहीं दिया, लगान का रसीद कटा कि नहीं कटा, उसका रेंट फिक्स हुआ कि नहीं हुआ। अगर ये सब हो चुका है तब म्यूटेशन होने में कोई दिक्कत नहीं। अगर ये सब नहीं हुआ है और उस व्यक्ति का भी रसीद नहीं कटा है तो आपको म्यूटेशन के बजाय लगान निर्धारण का केस करना होगा। ये सारा कहानी कहते हुए कि बकास था खतियान में, और खतियान अमुक व्यक्ति ने रजिस्ट्री कराया इतना साल पहले और उसका कब्जा था और उससे हमने फिर खरीदा है, और तब आपको म्यूटेशन हो जाएगा। अगर पहले से म्यूटेशन नहीं है, रसीद नहीं कट रहा है, तो वैसे ज़मीन का नहीं बन सकता है, अंचल अधिकारी म्यूटेशन नहीं कर सकता है जब तक कि पहले लगान निर्धारण नहीं होगा। जमाबंदी किसी का कायम रहेगा तब ने उसके स्थान पर दूसरे का जमाबंदी में नाम जाएगा। उसी तरह से रवि कर्ण किशनगंज से लिखते हैं, इनका कहना है कि सीएस खतियान दूसरे व्यक्ति के नाम से बना, लेकिन आरएस खतियान इनके पूर्वज के नाम से बना, लेकिन उनका कोई बेसिस इनके पास नहीं है, तो उससे कोई घबराने की बात नहीं है। आरएस खतियान प्रिवेल करेगा, पुराना खतियान समाप्त समझा जाता है जब नया खतियान बन जाता है उसके जगह पर। सारी प्रक्रिया अपनाने के बाद तो आपके आरएस खतियान में नाम है तो आप ही का माना जाएगा और उस पर वो प्रिवेल करेगा पुराना खतियान पर। अमित कुमार बेगूसराय ये लिखते हैं, खतियानी बकास्त है, रसीद है, रेंट रोल नहीं मिलता है, सर्वे खाता बिहार सरकार में खोल रहा है, दिशा निर्देश दें। तो अगर आपका खतियानी है और बकास्त लिखा हुआ है और रसीद भी कट रहा है तो आपका खाता खुलेगा। आप खाता नहीं खोल रहा है तो आप वहाँ पर एप्लीकेशन दीजिए, और अगर दूसरे का खाता खोलता है तो ऑब्जेक्शन दीजिए, आप पिटीशन में सारा डिटेल लिख के दीजिए, आपका खाता खुलेगा। नहीं खुलेगा तो वरीय पदाधिकारी के पास आप जाइए।
केशव सिंह, इन्होंने कुछ नहीं पूछा है, धन्यवाद, जानकारी अच्छी दी। उसी तरह का कृष्णा कुमार, इन्होंने भी धन्यवाद ज्ञापन किया है। अजय कुमार ने भी धन्यवाद ज्ञापन किया है, बकास्त के बारे में जानकारी इनको मिली थी। उसके बाद सुरेंद्र सौ हैं, इन्होंने भी धन्यवाद दिया है। फिर एक है पी कुमार, इन्होंने भी धन्यवाद ज्ञापन किया है। आप सबों को धन्यवाद। आपको इन प्रश्न पूछा है, सिर्फ धन्यवाद दिया है। ये भी आपका गुड गेस्चर है कि आप सुनते हैं और रिस्पॉन्स करते हैं, अच्छी बात है। प्रेम किशोर, इनका कहना है सिकमी और कायमी क्लियर कर दें। सिकमी पर पहले भी मेरा बीटी एक्ट में और अलग से सिकमी और बटाई पर लेक्चर है, आप वो वीडियो निकाल के देखिए, सुनिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। कायमी का मतलब होता है सेटल्ड रैयत। जब एक मौजा में कोई रैयत सेटल रहता था उस जमींदार के समय, तो आज तो हर मौजा में जहाँ भी गांव में है सब सेटल रैयत है, गांव छोड़ के एक दूसरे जगह घुमंतु रैयत नहीं होता। अभी जितना रैयत है सब कायमी भी है। और सिकमी का मतलब होता है बटाई, एक रैयत का जमीन दूसरा रैयत जोतता है तो उसको सिकमी बोलते हैं। तो सिकमी भी परमानेंट हो सकता है, पच्चीस पचास साल से सौ साल से लगातार दो जनरेशन से कोई बटाईदारी चला आ रहा हो तो वो कायमी, सिकमी कायमी भी हो सकता है और कायमी रैयत भी हो सकता है, दोनों हो सकता है। यानी कि वो सेटल्ड है और परमानेंट है तो ये सिकमी कायमी कहलाएगा। मुकेश गुप्ता, इनका प्रश्न है कि डीह बासगीत का म्यूटेशन होगा या कि नहीं। देखिए, म्यूटेशन के बारे में बराबर बताते हैं, म्यूटेशन का लेक्चर आप लोग सुन लीजिए। म्यूटेशन तभी होता है जब किसी व्यक्ति का पहले से नाम रजिस्टर टू में दर्ज हो, तब उसके स्थान पर दूसरे व्यक्ति का नाम दर्ज किया जाता है। अगर डीह बासगीत है तो बहुत सा डीह बासगीत बेलगान होता था, उसका लगान नहीं लगता था, तो म्यूटेशन का कोई सवाल नहीं है। तो पहले ही पता कीजिए कि उसका लगान लगता था कि नहीं, और लगान लगता था तो किसके नाम से लगता था, तो जिसके नाम से लगान लगता था उससे आपका क्या वास्ता, उससे आप कैसे प्राप्त किए। अगर ये सही है, आप उससे खरीदे हैं या गिफ्ट से मिला है या और कोई तरीका से आपके पास आया है, तो उसके स्थान पर आपका म्यूटेशन का एप्लीकेशन होगा। अगर ऐसा नहीं है तो डीह बास्कित को आप लगान देना चाहते हैं, रसीद लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप काबिल लगान केस होता है, लगान निर्धारण के लिए आप अंचलाधिकारी के लिए आवेदन दीजिएगा। आपका कब्जा के आधार पर वो इंक्वायरी करके कर्मचारी रिपोर्ट देगा, आप आपका उसका लगान निर्धारण हो जाएगा, तब रसीद कट जाएगा।
अब एक एक श्रोता है, उन्होंने यूट्यूब पर लिखा है, बड़ा विचित्र है, at the rate of user F G nine P U six W X four Q. अभी तो कुछ पता नहीं चलता है, जिन्होंने भेजा होगा वो समझ जाएंगे। हम फिर से रिपीट करते हैं, at the rate of user F G nine P U six W X four Q, खतियान बकास्त वृत्तदार बना हुआ है। तो कहते हैं कि बेच सकता हूँ कि नहीं? खूब बेच सकते हैं। वृत्त का मान होता है पैसा, तो आपके नाम से खतियान बकास्त है, यानी कि आपका नाम खतियान में देखिएगा ऊपर में भी दाहिने तरफ होगा और बाएं तरफ रैयत वाला कॉलम में होगा, तो आप उसके बकास्त मालिक भी हो गए, यानी कि आप जमींदार भी हो गए, उसके रैयत भी हो गए। और आपका अगर कब्जा चला रहा है या आपके पूर्वज का था उसके बाद आपका आ रहा है, तो आपका पूरा राइट टाइटल है। और उस समय लगान नहीं लगता होगा जब बकास्त था, तो फिर आप लगान दे रहे हैं, लगान निर्धारण इसका कराए हैं कि नहीं कराए हैं, तो लगान निर्धारण करा लीजिए, क्योंकि रजिस्ट्री करने के समय रसीद खोजता है तो वहाँ दिक्कत हो सकता है। ऐसे आप कानूनन आप पूछते हैं तो आपको खतियान में बकास्त वृत्तदार लिखा हुआ है, तो जिनके नाम से है उनको या उनके वंशज को पूरा राइट है बेचने का। उसका बाद प्रश्न है वीरेंद्र प्रसाद, इनका कहना है कि 1959 में रजिस्टर्ड डीड से माँ के नाम से जमीन खरीदे थे। अब लिखते हैं कि कन्वर्सन रिफ्यूज टू मुटेट। अब कन्वर्सन और रिफ्यूज टू म्यूटेट, कन्वर्सन और म्यूटेशन रिफ्यूज करता है, ये आप क्या लिखे हैं? कन्वर्सन की बात कहाँ से आई? प्रश्न आपका क्लियर नहीं है, कुछ कंफ्यूजिंग लगता है। जहाँ तक सवाल है कि किसी ज़मीन का कन्वर्सन की जरूरत कब होता है, जब कोई कृषि भूमि म्युनिसिपल एरिया से बाहर रहता है और उस कृषि भूमि में आप व्यावसायिक कार्य करना चाहते हैं, तो व्यवसायी उपभोग के लिए एक नया कानून बना है जिसके तहत आपको कन्वर्जन का एक सर्टिफिकेट लेना पड़ता है और उसके लिए जो सक्षम पदाधिकारी हैं, डीसीआर वगैरह जो भी हैं, उनके यहाँ आवेदन देना पड़ता है और उसका कुछ चार्ज लगता है। तो कन्वर्सन होने के बाद आप उस पर जो काम व्यावसायिक करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन म्यूटेशन तो जरूर होगा। 1959 में रजिस्टर्ड डीड करवाए हैं, इतना दिन तक म्यूटेशन नहीं कराए हैं, तो आप डिले का एक्सप्लेनेशन दीजिएगा, चूँकि उसको तो तुरंत म्यूटेशन के लिए आवेदन देना चाहिए था, तो आप म्यूटेशन आपका हो जाएगा म्यूटेशन। अगर कन्वर्सन का कराना है तो कन्वर्सन के लिए आवेदन देना होगा। कन्वर्सन और म्यूटेशन दोनों दो चीज़ है, दोनों का कोई तालमेल नहीं है।
तो आज का सभी प्रश्न जो भी थे सबका उत्तर मैंने दे दिया। और अगर किन्हीं का प्रश्न भेग होने के कारण सही उत्तर नहीं मिला है तो पुनः क्लियर करके प्रश्न भेज सकते हैं। धन्यवाद।